हाय दोस्त, मैं Ravi. आज मैं बताने जा रहा हूँ लौकी नेनुआ करेले में जो red might होते हैं, जो लाल कीड़े होते हैं, उनको कैसे बचाया जाए और कौन सी दवा मारा जाए। अब मैं इस video में पूरा मैं डिटेल से बताऊंगा और मैं अपना नंबर भी इसमें दे दूंगा। मेरे नंबर पर कोई भी सब्जी का पौधे में डैमेज हो, दिक्कत हो, उसे संपर्क कर सकते हैं और मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। इसमें कौन सी टॉनिक मारा जाएगा, कौन सी कीटनाशक मारी जाएगी, इसका मैं पूरा डिटेल बताऊंगा इस video में। मैं बताऊंगा सुबह में कौन सी दवा मारी जाएगी और शाम को कौन सी दवा मारी जाएगी, जिससे पौधे जो रेड कीड़े होते हैं लाल लाल, मैं उस कीड़ों की इस video में दिखाऊंगा कैसे कीड़े होते हैं, पौधे पे कैसे अटैक करते हैं और पौधे कैसे डैमेज हो जाते हैं। उनको रोकथाम के लिए मैं पूरा डिटेल बताऊंगा इसमें। मेरे video को पूरा देखें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और जहां तक हो सके मेरे video को शेयर करें। मैं आपका दोस्त Ravi, मैं एक super kitnasak combo बनाया हूं, आप उससे स्प्रे करने के बाद संतुष्ट अवश्य होंगे। मैं इस video में पूरा डिटेल बताऊंगा, आप मेरे video को पूरा देखें, अंत तक देखें। कौन से कीड़े हैं इसमें मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए।
हाय दोस्त, मैं Ravi, मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ red might को कैसे ख़त्म किया जाए। एक कीड़े पौधे पे लग के पौधे को सारे डैमेज कर देते हैं और ख़राब कर देते हैं। इनको रोकथाम के लिए मैं एक अभी दवा बताऊंगा। इसका मात्रा सुबह में मारा जाएगा। ये देखिए, इसको रोगार कहते हैं, रासायनिक नाम डाइमिथिएट है। इसको एक लीटर में एक एम एल डाला जाता है, जिससे पौधे पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। डाल के स्प्रे कर दीजिए। इसका मात्रा बताएं, एक लीटर में एक एम एल डाल के स्प्रे कर दीजिए। इसको स्प्रे करने का सही समय है सुबह में करिए। अभी मैं एक और दवा बताऊंगा शाम को स्प्रे करने से ज़मीन के जो भी कीड़े हैं या ऊपर वाले रस चूसक कीड़े हैं सभी को ख़त्म कर देगा। ये देखिए, कभी भी मारिए, शाम को दवा मारिए और सुबह दवा मारिए। अभी दो प्रकार का दवा बताऊंगा आपको। कोई पौधा पे दवाई मारिए तो पौधे को भिगो भिगो के मारिए, जिससे पौधे पे कोई प्रकार के कीड़े रहेंगे तो मर जाएंगे। ये देखिए साइपर है, ये साइपर को आप शाम को मारिएगा, जिससे ज़मीन वाले कीड़े जो होते हैं धोले वोले सब वो सब मर जाते हैं।
ये देखिए साइफर है, इसको भी एक लीटर एक एम एल पानी में डाल के स्प्रे कर दीजिए, वो भी शाम को। इसका स्प्रे शाम को करने से फ़ायदा होता है, जो भी ज़मीनी कीड़े होते हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं और पौधा पर कोई डैमेज नहीं होता है। कभी पौधा पे दवा मारिए तो पौधे को भिगो के मारिए ताकि दवा आसानी से उस पौधे में भींग जाए और वो पौधे पे कवर कर ले, जिससे कोई भी कीड़े उस पत्ते को या पौधे को काटेंगे तो मर जाएँगे और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसको हफ्ते में एक बार सुबह शाम दवा स्प्रे करिए। सुबह में आप रोगोहित या रोगार के नाम से आता है, रासायनिक नाम है डायमेथिएट, इसको सुबह मारिए और जो साइफर है उसको शाम को मारिए। इनका मात्रा मिला के मारना है एक लीटर एक एम एल पानी में डाल के मारिए। जब एक लीटर एक एम एल दवा रहेगा तो पौधे पे आसानी आसानी से मारने में अच्छा रहेगा। ये देखिए स्वस्थ कितना अच्छा पौधा है, लौकी है, करेला है, आप इन सभी पेड़ों में मार सकते हैं और ज़मीनी कीड़े भी मर जाते हैं। इनको पौधे में नमी बनाए रखें, कभी भी पानी नहीं चलाइए तो शाम को पानी चलाइए, सुबह में पानी मत चलाइए, नहीं तो पौधा डैमेज होते हैं। ये देखिए इनका कली देखिए, इनका स्प्रे करने से ये देखिए पौधे पत्ती स्वस्थ हो जाएंगे। ये super kitnasak कॉम्बो है। ये दवा हमने खुद रिसर्च करके बनाया है, किस मात्रा में कब मिला कर मारना चाहिए। आप इन दोनों दवाओं को आपस में कभी मत मिलाएं। एक दवा सुबह में मारें, एक दवा शाम को, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई परेशानी नहीं होगी। ये देखिए पौधे हैं, दवा मारने के बाद का कलर देखिए, ना ही कोई कीट है ना ही कोई फंगस है। आप दो दिन के बाद पानी भी चलाएं, कभी भी पानी चलाएं तो शाम को पानी चलाना चाहिए, जिससे हाई टेम्परेचर होने की वजह से, गर्मी की वजह से ज़मीन गर्म नहीं होते हैं। शाम को पानी इसीलिए चलाया जाता है कि ज़मीन ठंडे और जड़ का विकास हो। ये देखिए, ये इसमें मारने वाला टॉनिक है super Sonata. इसको भी आप एक लीटर पानी में एक एम एल डाल के स्प्रे कर दीजिए। इससे पौधे आसानी से ग्रो होते हैं, पत्ते चौड़े होते हैं और किसी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपका दोस्त Ravi. जो भी दिक्कत हो तो मेरे से शेयर करें, कमेंट करें। Thank.
सब्ज़ी के पौधे के बारे में जो भी जानकारी लेना हो तो मेरे नंबर पर संपर्क करें, इक्यासी सत्ताईस बारह ज़ीरो आठ बत्तीस पर संपर्क करें। जो भी दिक्कत है उसका जानकारी मैं दे दूँगा।